हेलो दोस्तों, मैं हूं कमल और आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel the one kitchen equipment में। आज मैं आपके सामने लेके आया हूं Vegetable Chopping Machine. तो ये सारे वेजिटेबल के हम आज चॉपिंग करेंगे। सबसे पहले हम कैबेज का कटिंग करेंगे। तो दोस्तों, जिसका भी होटल है, फास्ट फूड का बिजनेस है, रेस्टोरेंट है या कैटरिंग है, उसके लिए बहुत बढ़िया मशीन है। जिसका भी चॉपिंग करना है एकदम बढ़िया प्रॉपर चॉपिंग करके देती है। चॉपिंग के लिए ऊपर से वन बाय वन कैबेज को ऐड करना है और जैसा चॉपिंग चाहिए उस हिसाब से उसको मशीन को चलाना है। थोड़ी देर आप मशीन को चलाओगे तो एकदम फाइन चॉपिंग आपको मिल जाएगा। जैसे ही फाइन चॉपिंग हो जाए, आप आगे का डोर ओपन करके वहाँ से मटेरियल बाहर निकाल सकते हो। दोस्तों, जिसका भी चाइनीज़ का, मोमोज़ का या पाव भाजी का बिजनेस है, उसके लिए बहुत ही बढ़िया ये मशीन है। एकदम आसानी से कोई भी चला सकता है और पर घंटे करीबन 100 से 150 के जी ये आपको प्रोडक्शन देगी। तो देख सकते हो दोस्तों, एकदम बढ़िया कैबेज का है। कैबेज के बाद दोस्तों हम मिर्ची का चॉपिंग करेंगे। मशीन चालू करके ऊपर से मिर्ची को ऐड कर देना है। जितना फाइन चॉपिंग चाहिए उस तरह से हमें मशीन को चलाना है। ऊपर से पूरा मिर्ची ऐड कर देना है। मिर्ची ऐड करने के बाद मशीन को आपको थोड़ी देर चालू रखना है। फिर आगे से ऊपर ओपन करके पूरा मटेरियल वहाँ से बाहर निकाल लेना है। तो दोस्तों, ये मिर्ची का एकदम फाइन चॉपिंग होके रेडी है। इस तरह से हम सारे प्रोडक्ट का चॉपिंग करेंगे। मिर्ची के बाद हमने लिया है ये अदरक। अब हम अदरक का चॉपिंग करेंगे। मशीन को चालू करके पूरा अदरक डाल देंगे उसके अंदर और मशीन को थोड़ी देर चालू रखेंगे तो एकदम बढ़िया चॉपिंग हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आप हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो देखिए दोस्तों, एकदम बढ़िया अदरक का चॉपिंग होके कंप्लीट हो गया है। अदरक के बाद सबसे ज़्यादा यूज होने वाला प्याज का हम चॉपिंग करेंगे। जैसे आगे हमने बताया, सबसे पहले मशीन को चालू कर देना है और ऊपर से प्याज को ऐड कर देना है। जैसा फाइन चॉपिंग चाहिए उस हिसाब से मशीन को चलाना है। तो दोस्तों, इस मशीन में हम सभी प्रकार के चॉपिंग बड़ी आसानी से कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको दिखाया और समझाया। एकदम बढ़िया से आपको चॉपिंग मिल जाएगा।
तो ये प्याज का चॉपिंग एकदम बढ़िया होके कंप्लीट रेडी है। तो देख सकते हो दोस्तों, एकदम बढ़िया प्याज का चॉपिंग हो गया है। प्याज के बाद अब हम इसमें टोमेटो का चॉपिंग निकालेंगे। टोमेटो सॉफ्ट होता है, इसलिए ज़्यादातर मशीन को चलाना नहीं है। जैसा आपको चॉपिंग चाहिए उस हिसाब से मशीन को चला के टोमेटो का चॉपिंग करके बाहर निकाल लेना है। तो देखिए दोस्तों, ये टोमेटो का भी एकदम बढ़िया चॉपिंग होके रेडी हो गया है। तो दोस्तों, इस मशीन को आप अपने हिसाब से जैसा चॉपिंग चाहो वैसा चॉपिंग बना सकते हो। जो हमने वीडियो में दिखाया उसके अलावा भी आपको कोई चॉपिंग करना है तो वो सारे चॉपिंग भी आप कर सकते हो। तो दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखने के लिए thank you, thank you so much.